Assalamu alaikum and welcome back to another video. In today's video we will discuss what is literature. Literature क्या है? Why literature is important? What is the meaning of literature? Literature is like a picture. Literature एक पिक्चर की तरह होता है जो कि कम या ज़्यादा सच बताती है, थोड़ी या ज़्यादा इंस्पायरिंग होती है और इसकी इंस्पायरेशन एक्चुअल लाइफ के करीब होती है, एक्चुअल लाइफ से ही होती है। हर कंट्री का, हर रीजन का, हर एरिया का अपना लिटरेचर होता है। सिंपली अगर लिटरेचर को हम कहें तो लिटरेचर मिरर ऑफ लाइफ है, हमारी लाइफ को रिफ्लेक्ट करता है। लिटरेचर एक ऐसा फीचर है जिसके थ्रू हम डिफरेंट एजेस को पढ़ सकते हैं, उनके लोगों के बारे में, उनके कल्चर्स के बारे में, उनकी लाइफ स्टाइल्स, उनकी थॉट्स और वो दौर कैसा था उस एज के अंदर, उस एरा के अंदर क्या चीज़ डोमिनेंट थी, इस सब चीज़ों के बारे में हमें पता चलता है। लेकिन यहाँ पर सवाल पैदा होता है हम लिटरेचर पढ़ते क्यों हैं, लिटरेचर का मकसद क्या है? लिटरेचर का बेसिकली मकसद ये होता है कि ये हमें एस्थेटिक प्लेजर देती है, ये हमारे अंदर सेंस ऑफ ब्यूटी को राइज़ करती है। जैसे जैसे मैंने कहा कि लिटरेचर हर एज का अलग होता है, इसी तरह हर एज के अंदर लिटरेचर को अलग ही तरीके से समझा जाता है। और अगर एज की ना भी बात की जाए तो हर इंसान लिटरेचर को अपने ही तरीके से समझता है, हर इंसान का अपना नज़रिया है लिटरेचर को लेके। लेकिन ये कैसे मुमकिन है कि हम लिटरेचर के थ्रू डिफरेंट एजेस के बारे में, डिफरेंट लोगों के बारे में, डिफरेंट कल्चर्स के बारे में, रिलीजन्स के बारे में जान सकें? अगर इस बात पर गौर किया जाए तो हाँ, कुछ बुक्स होती हैं हिस्ट्री की होती हैं, कुछ रिलीजियस होती हैं, कुछ हिस्टोरिकल होती हैं जो हमें बताती हैं हिस्ट्री के बारे में। लेकिन इसके अलावा भी अगर हम किसी भी एज का लिटरेचर पढ़ें, चाहे हम नावल पढ़ें, ड्रामा पढ़ें, जो भी पढ़ें, पोम्स पढ़ें, हमें उससे पता चलता है कि उस एज के अंदर क्या चल रहा था, उस वक्त लोग रियलिस्टिक थे, मटीरियलिस्टिक थे, कैसे लोग थे, उनकी थॉट्स कैसी थी। तो इस सब का इस तरह पता चलता है कि हमारे जो राइटर्स होते हैं, ऑथर्स होते हैं, पोइट्स होते हैं, लिटरेट पीपल्स होते हैं, वो हमारी सोसाइटी का सबसे सेंसिटिव फिगर होते हैं और हमारे माशरे के अंदर, हमारी सोसाइटी के अंदर जो भी चेंजेस आती हैं उनका असर उनके ऊपर होता है और जब उस चीज़ का असर उनके ऊपर होता है तो वो अपने अल्फाज के थ्रू उसे एक्सप्रेस करते हैं। अब पोइट क्या करते हैं, अपनी पोइट्री के थ्रू एक्सप्रेस करते हैं, ड्रामाटिस्ट अपने ड्रामास के थ्रू, नॉवलिस्ट अपने नॉवेल्स के थ्रू, पेंटर्स अपनी पेंटिंग्स के थ्रू। तो लिटरेचर बेसिकली एक आर्ट की तरह है, जिस तरह बाकी आर्ट्स हैं, म्यूज़िक है, डांस है, पेंटिंग है, स्कल्पचर्स हैं, इसी तरह राइटिंग, लिटरेचर, ये सब कुछ एक आर्ट है। अगर हम लिटरेचर की डेफिनेशन की तरफ देखें तो कुछ लोग कहते हैं कि any piece of writing that has long lasting effect, कि कोई भी ऐसा काम जिसका लॉन्ग लास्टिंग इफ़ेक्ट हो, देर पा असर हो। अब देखा जाए बहुत से ऐसे राइटर्स हैं, क्रिटिक्स हैं, फ़िलासफ़र्स हैं, एरिस्टोटल वगैरह हो गए, तो इनकी डेथ की तकरीबन सदियां गुजर चुकी हैं, लेकिन फिर भी अब अभी तक हम उनका वर्क पढ़ रहे हैं। क्यों पढ़ रहे हैं? क्योंकि उनके वर्क के अंदर लॉन्ग लास्टिंग इफ़ेक्ट था। उनका वर्क एक स्पेसिफिक टाइम पीरियड के लिए नहीं था, बल्कि ओवरऑल सारी एजेस के लिए था। अब जैसे जैसे लिटरेचर को अलग अलग समझा जाता है, इसी तरह जो रिटन पीस ऑफ राइटिंग है, जो वर्क्स हैं ऑथर के, उन्हें भी अलग अलग तरीके से समझा जाता है, पढ़ा जाता है। हर इंसान का अपना दिमाग, अपनी सोच समझ होती है, उस हिसाब से वो उसे इंटरप्रेट करता है, उसे समझता है। वो एक मशहूर कहावत है कि no two person ever read the same book, यानी कि एक बुक को दो बंदे एक तरह से नहीं पढ़ सकते। अगर हम उन दोनों जो भी रीडर्स हैं उनकी अगर हम इतनी सिमिलैरिटीज़ रखें कि एक फैमिली एक बैकग्राउंड से ताल्लुक़ रखने वाले हों, एक उनका एजुकेशन लेवल हो, क्वालिफ़िकेशन, अंडरस्टैंडिंग लेवल हो, सब कुछ हो, लेकिन अगर एक बंदा अच्छे मूड में पढ़ रहा है और दूसरा उसका मूड ठीक नहीं है, डिप्रेस्ड है या कुछ भी है, तब भी वो बुक को एक अलग ही तरीके से समझेंगे। अब फिर क्या होता है कि लिटरेचर को समझने के लिए, उस तरह समझने के लिए जिस तरह एक राइटर ने लिखा है, जो उनका इंटेंट था उसे समझाने के लिए क्रिटिसिज्म होता है, क्रिटिक्स आते हैं, क्रिटिसाइज़ करते हैं वर्क को। अब क्रिटिक्स क्या करते हैं, वर्क की वर्थ बताते हैं, उसकी प्लेस बताते हैं कि ये इस काबिल है, इसकी ये प्लेसमेंट है, और उसके अंदर से फॉलीज़, कमियां वगैरह भी निकालते हैं कि इसके अंदर इन इन चीज़ों की कमी है। और इसके साथ साथ वो राइटर के वर्क को इंटरप्रेट करते हैं कि इसके अंदर राइटर ये कहना चाह रहे हैं। और अगर क्रिटिसिज्म को देखा जाए तो क्रिटिसिज्म भी एक बहुत ही पॉजिटिव टर्म है। लिटरेचर जो है इसका ओरिजिन हुआ था लैटिन वर्ड से लिटरा, जिसका मतलब है एक्वेंटेंस विद लेटर्स। अब देखा जाए जैसे जैसे टाइम गुजर रहा है, एजेस गुजर रही हैं, तो लिटरेचर की फॉर्म के अंदर भी चेंजेस आ रही हैं। पहले इस तरह होता था, जब जिस दौर में लिखा नहीं जाता था लिटरेचर, उस दौर में सारा लिटरेचर, सारी पोइट्री, ड्रामाज, नावल, स्टोरीज़ सब कुछ ओरल फॉर्म में होता था। फिर वक्त गुजरा और ऐसा हुआ कि रिटन फॉर्म में आने लग गया। फिर रिटन फॉर्म में से एक और फॉर्म डिराइव हुई, ड्रामा आया। ड्रामा के अंदर ऐसा होने लगा कि डायलॉग्स कैरेक्टर्स परफॉर्म करते थे स्टेजेस पर, थिएटर्स के अंदर। फिर मज़ीद वक्त गुजरा तो ऐसा हुआ कि ड्रामाज, नावल्स इन दोनों को परफॉर्म करना स्टार्ट कर दिया। अब विजुअल लिटरेचर भी लिटरेचर का एक पार्ट है, जिसके अंदर हमारी मूवीज़ वगैरह, फिल्म्स वगैरह ये सब कुछ आता है। अब हमारे ऑथर्स, राइटर्स के अंदर ये टैलेंट होता है कि वो हमारी डेली बेसिस लाइफ के अंदर से ऐसे टॉपिक्स, ऐसी चीज़ों को फील करके, इमेजिनेटिव लैंग्वेज का यूज़ करके, कुछ टूल्स का यूज़ करके उसे इस तरह रियलिस्टिकली पोर्ट्रे करते हैं कि जो रीडर्स होते हैं, ऑडियंस होते हैं, वो उसे फील करते हैं। अब देखा जाए तो सूरज का निकलना, बहार का आना, ख़ज़ां का आना, मौसम बदलने, ये सारी ऐसी चीज़ें जो हर इंसान के सामने आते हैं, हर इंसान फेस करता है। लेकिन राइटर्स इनके ऊपर ऐसे लिखते हैं कि जब पढ़ने वाले पढ़ते हैं तो जब वो पढ़ लेते हैं उसके बाद वो उस तरह फील करने की कोशिश करते हैं। और ये सारा का सारा क्रेडिट, सारा क्रेडिट राइटर्स की इमेजिनेटिव लैंग्वेज की तरफ जाता है, जो डेली बेसिस लाइफ इवेंट्स को इतना खूबसूरती के साथ बयान करते हैं कि हर बंदा उसे फ़ील करता है और उसे रिलेट करता है। अब लिटरेचर के थ्रू बहुत से लोग अपने लाइफ एक्सपीरियंसेस जो हैं वो शेयर करते हैं। अब क्या फ़ायदा है हमें किसी की लाइफ के बारे में जान के, किसी की लाइफ के अंदर जो भी सिचुएशंस आई हैं या उन्होंने जैसे ओवरकम किया, उससे हमें क्या पता चलता है। लिटरेचर बेसिकली हमें बहुत कुछ सिखाता है, हमें बहुत से लोगों की ज़िंदगी से सीखने को मिलता है। हम एक बुक के थ्रू बहुत से लोगों की ज़िंदगी एक्सपीरियंस कर रहे होते हैं और उसका हमारी लाइफ के ऊपर बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट पड़ता है और उसके अकॉर्डिंगली हम अपने आप को सुधारने की कोशिश करते हैं। लिटरेचर हमारी लाइफ को एक और ही लेवल तक लेकर चली जाती है जहाँ पर हमारे लाइफ के मीनिंग, अंडरस्टैंडिंग सब चेंज हो जाता है। अब देखें, ये ह्यूमन नेचर है कि इंसान अपने जैसा इंसान देखे, उसकी नेचर्स देखे, क्वालिटीज़ वगैरह देखे तो इंसान अपने आप को उस बंदे से रिलेट करता है। इसी तरह जितने भी ड्रामाज, नॉवेल्स हम देखते हैं उसके अंदर कोई ना कोई ऐसा कैरेक्टर या कोई ना कोई ऐसा इवेंट आ जाता है जो हमारी लाइफ के साथ रिलेट कर रहा होता है तो हमें बहुत ज़्यादा खुशी महसूस होती है। और बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि हम कैरेक्टर्स के अंदर जी रहे होते हैं, कैरेक्टर्स के साथ कुछ हो रहा होता है तो हम उसे फ़ील कर रहे होते हैं, हमें उस बात का दुख हो रहा होता है कहीं ऐसा ना हो जाए। और कभी ऐसा होता है कि हम कैरेक्टर्स की लाइफ के अंदर कुछ बुरा चल रहा होता है और हम उनके साथ रो रहे होते हैं। अब लिटरेचर का एक और फंक्शन ये भी है कि लिटरेचर के थ्रू हम डिफरेंट कल्चर्स के बारे में जानते हैं, डिफरेंट नेशंस के बारे में जानते हैं, अपने पास्ट के बारे में जानते हैं और पास्ट से अपने प्रेजेंट के बारे में भी जानते हैं। अगर हम लिटरेचर को सम अप करें तो literature is a picture more or less true, more or less inspiring of actual life. Every country has its own literature which mirrors its life. But also literature is an expression of emotions, of ideas and ideals, which have permanent values and which are of interest for men in every age and in every country. Literature ऐसा टॉपिक है कि इसे पाँच सात मिनट या पाँच सात घंटे, पाँच सात दिनों के अंदर भी इंसान कंक्लूड नहीं कर सकता। मैंने कोशिश की कि मैं आपको समझा सकूँ लिटरेचर क्या है। अगर आपको इसकी समझ आई है तो मुझे इसकी बहुत ज़्यादा खुशी है। और अगर आप चाहते हैं कि इसका पार्ट टू आना चाहिए लिटरेचर से रिलेटेड तो इंशाल्लाह उस पर भी काम किया जाएगा। उम्मीद है आपको इस टॉपिक की समझ आई होगी। अगर इससे रिलेटेड किसी भी किस्म के क्वेश्चन हैं तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। Thank you so much.